आपके गाड़ी में जो भी कंपनी का Fastag लगा है वो यहाँ पे लिस्ट आप सभी देख लीजिए। इनमें से किसी भी बैंक का अगर आपके पास Fastag है और उसके अंदर अगर आपका KYC हुआ रखा है या नहीं हुआ है, उसका स्टेटस आप कैसे चेक कर सकते हैं, आज के इस वीडियो के अंदर वही चीज मैं आपको बताने वाला हूं। सबसे पहला काम आपको ऑफिशियल जो Fastag का ऑफिशियल ओरिजिनल एप्लीकेशन है उसी को आपको डाउनलोड करना है, अदरवाइज किसी और एप्लीकेशन को आप डाउनलोड मत कर लीजिएगा। उस ओरिजिनल ऐप का लिंक मैं आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, उस लिंक पर क्लिक करना है, डाउनलोड लिंक पर क्लिक करना है और फिर आपके फोन में गूगल प्ले स्टोर से वो एप्लीकेशन डाउनलोड हो जाएगा। अब आपको उस एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहां पे आपको एक बटन दिखेगा log on to bank portal, ठीक है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। अब यहां पे आपके जितने भी बैंक है सबका लिस्ट आ चुका है। आपका किस बैंक का Fastag लगा है वो आप गाड़ी के जब अंदर घुसेंगे तो पीछे आपको उस बैंक का नाम दिखेगा, ठीक है। तो मेरा जो बैंक का लगा हुआ है वो है कोटक महिंद्रा बैंक, तो इसके ऊपर हमें क्लिक करना है। दोस्तों अगर आप किसी भी बैंक के Fastag में लॉगिन करना चाहते हो तो लॉगिन करने के लिए कुछ समस्या आपको देखने को मिल सकता है। पहला समस्या ये कि मैंने यहाँ पे नंबर डाला, उसके बाद कैप्चा कोड डाला, फिर यहाँ पे हमने गेट ओटीपी पे क्लिक किया तो मुझसे पासवर्ड मांग रहा है। मुझे सिर्फ मोबाइल नंबर याद था, पासवर्ड याद ही नहीं था, तो हम पासवर्ड कैसे पता करें। तो यहाँ पे फॉरगेट पासवर्ड का एक ऑप्शन है, इसके ऊपर हमने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद हमारा जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वो यहाँ पे दर्ज करना था। जैसे ही हमने दर्ज किया, दर्ज करने के बाद यहाँ पे हमने ओके पे क्लिक किया तो हमारा यहाँ पे सक्सेसफुल ये लॉगिन हो चुका है। अब हमने जो नंबर दर्ज किया उस नंबर पे ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे दर्ज करना है। अब हमें यहाँ पे नया पासवर्ड जो है वो बना लेना है। तो देख सकते हैं कि हमने अपना सक्सेसफुली नया पासवर्ड बना लिया है। अब थोड़ी देर का इंतजार करेंगे तो आप फिर से लॉगिन वाले पेज पे आ जाएंगे और अब यहाँ पे आपको फिर से अपना मोबाइल नंबर डालना है। इसके बाद यहाँ पे आपको सबमिट के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आप सभी ने जो अभी पासवर्ड बनाया वो आपको डालना है, कैप्चा डालना है और लॉगिन पे क्लिक करना है। देखिए यहाँ पे अगर आप लॉगिन पे क्लिक करते हैं तो हो सकता है कि आपको फिर से पासवर्ड नया बनाने का ऑप्शन दे देगा, जैसा कि मुझे यहाँ पे दे दिया। तो हमने अपना ओल्ड पासवर्ड डाला और न्यू पासवर्ड बना लिया। अब जैसे ही आप अपना फिर से मोबाइल नंबर दर्ज करोगे, पासवर्ड दर्ज करोगे, कैप्चा डालोगे, लॉगिन पे क्लिक करोगे तो आपका सफलतापूर्वक आपके कोटक बैंक के Fastag में आप लॉगिन हो जाओगे। तो अब यहाँ पे लॉगिन करने के बाद हमें कैसे चेक करना है कि हमने जो अपना Fastag लिया है उस Fastag के अंदर KYC हो रखा है कि नहीं हुआ है।
तो अब आता है फाइनल स्टेप कि Fastag में KYC हम चेक कैसे करें कि हुआ है कि नहीं हुआ है। तो यहाँ पे हमें अब क्या करना है कि ये जो तीन लाइन का ऑप्शन दिख रहा है इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप सभी को एक ऑप्शन देखने को मिलेगा my profile का, इसी के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही my profile पे आप क्लिक करोगे यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा KYC का, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे आप सभी थोड़ा सा नीचे आओगे तो आपको KYC status pending लिखा हुआ दिख जाएगा। तो ये आप सभी का KYC status पता चल गया कि आपका पेंडिंग है कि हो रखा है कि नहीं हुआ है। तो यहाँ पे इस तरीके से इनका पेंडिंग है। तो अब बात आती है कि पेंडिंग है तो इसको हम अपडेट कैसे करें। तो दोस्तों अगर आप सभी को अपना KYC करना है Fastag में तो यहाँ पे किसी किसी बैंक के अंदर ये चीज़ का ऑप्शन नहीं है। मैं पिछले वीडियो में इंडसलैंड का कर रहा था तो उसके अंदर ऑनलाइन KYC अपडेट करने का ऑप्शन था, लेकिन कोटक में नहीं है। तो जिसका भी नहीं है वो ऑफलाइन जाकर कर सकते हैं। और अगर कुछ दिन में अपडेट आता है तो मैं उसके ऊपर एक वीडियो जरूर लाऊंगा, जिससे कि आप सभी घर बैठे अपने किसी भी कंपनी के Fastag में KYC अपडेट कर सकते हैं। आज के वीडियो के अंदर इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो जरूर से लाइक कीजिएगा। अगर कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो नीचे कमेंट कीजिएगा। और हाँ दोस्तों, paytm वालों को तो खास कमेंट आ रहा है कि भाई paytm का कैसे करें, तो उसके ऊपर भी थोड़ा सा होल्ड कीजिए, रुकिए। अगर मुझे किसी भी paytm यूजर का मिल जाता है Fastag तो मैं उसके ऊपर वीडियो जरूर बनाऊंगा। अभी मुझे जिस कंपनी का मिला संपर्क में उसका मैं वीडियो बनाकर आपको दिखा रहा हूं। बाकी जैसे ही मिलता है मैं आपको लेकर आऊंगा। बस दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो जरूर से इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। बड़ा मेहनत लगता है दोस्तों, बहुत रिक्वेस्ट करना पड़ता है कि भाई दे दो यार, आपके ही भला मैं कर रहा हूं। बस दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। बस मिलते हैं फिर आपसे अगले वीडियो में। धन्यवाद।